सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और प्लिक करें बेल आइकॉन को हमारी याने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अब आपको अपने चैनल में पुशाम दी कहते हैं अबीद करती कि आप साफ फैरियो से होंगे आज मैं आपको आटे की मदद से दिस्कुट बनाने का तरीका गता हुए लेकिन इसके पहले आपने हमेशे की तरह मेरी वीडियो को लाइक करने फ्रेंड और फैमली के साथ शेय करें ताकि आप लेगी वीडिस को सबसे पहले देख सके हैं चलिए मैं बताती हूं कि आटे से बिस्कुट बनाने में हमें पहुंस इंग्रीडियन दर्कार होंगे इसके लिए मैंने ये दो कप अटा लिया है एक कप चीनी पाउडर फों में आप इसकी जगह आईसीं शुगर भी इस्तमाल कर सकते हैं तू टेवल स्पून दूद और एक कप घी ये घी मैंने आम घरवला घी इस्तमाल करें आप चाहें तो देशी घी का भी इस्तमाल कर सकते हैं या मखन का भी चलिए अब हम इन सारे दो को जिईब việc से हमने कटे से मिक्स करके हैं सबसे पहले मघ्चा लेंगे इस आथि के ऑंदर यह चिनी मिक्स करें एक हमिसी के अंदर आई कि आज़ करेंगे इससे पहले हम इनक्ष ची को मिक्स करें लेंगे बेक्किंग पाउडर को इसके साथ चंद कत्रे हम बनेला एसंस के यह आपकी मर्जी है आप चंद ड्रॉप्स हम बनेला एसंस के डालेंगे हम थोड़ा थोड़ा करके इसको एड़ करते हैं कि आप चाहें तो हाथ की मदद से भी इसको बन सकते हैं अब यह मैंने घी अच्छी से इसमें मिक्स कर लिए आप यह टू टेबल स्पून दूद अब यह देखिए मैंने इसको अच्छे से इसकी डोव बना लिया यह आपके सामने अब हमने क्या करना है इसमें से आटा आपने जो गूंदा है उसका मर्जी से पेडा ले लेना इस तरह गोली बनाई इस तरह आपने इसको रूख असके बाद आपने इससरा कांटा लेना है और इस तरह आप हम मैं सारे डिजाइन के बिस्किट ड्राडी कर लोगी इसकी जो अपने डो है वो पतली रखनी है जैसे यह मैंने रख़ीय है किया मैंने बेकिंग ट्रे ले लेलिए बेकिंग ट्रेंदर थोड़ा सा मैं अब हम इसको अच्छे से ग्रीज कर लेंगे अब मैं इसके अंदर बटर पेपर रखूंगी अब इसके अउपर हम अपने बिस्कित जोट गए अच्छा अब मैंने एक जो है वो इस तरह स्टार बनाया है आपको जिस तरह का डिजाइन पसांदो आप इसको वैसे बना लिजेगा इन में थोड़ा सा डिस्टेंस रखेंगे जब हम बेकिंग करेंगे तो यह खूल लेंग अब मैं इस तरह की शेप कर और इस तरह की शेप के सारे बिस्कित रड़ी कर लो यह देखे मैंने इस तरह सारे बिस्कित को रड़ी कर लिए मैंने इसको टू डिफरेंट शेप में बनाया एक ही आपके सामने शेप है एक मैंने स्टार्स की फॉर्म में किया है एक मैंने इस के बाद यहां पर मैंने इसको ग्रिल सेट किया है यह बोद साइड अपर से भी हीट आएगी और यह नीचे भी आपको रैड कलर की अंदर से लाइन इस नजर आ रही है 10 मिनट के लिए 10 मिनट बाद जब यह प्री हीट हो जाएगा तो मैं बिस्किट की ट्रे को इसके अंदर रखेंगे बेटिंग के लिए यह देखे 10 मिनट हो चुके हैं अब मैंने इस निशान को 180 पर लेकर जाना है अब मैं इसको उपन करूंगी अब मैं इसको बन करते हैं अब इससे हम 15 मिनट तक बेक करेंगे आफ्टर 15 मिनट हमारे यह बिस्किट बिल्कुल रेडी हो चुके होंगे यह देखें अब यह बेक हो चुके हैं मैं इस ट्रे को बाहिन का दूंगे यह देखें यह पक चुके हैं इस टाइम यह फुल हीट है लेकि मैं आपको यह दिखा रही हूं उठाकर यह पक चुके हैं इसी तरह आप अपने सारे बिस्किट को रेडी कर लेए हमेज थे खाले केसे लिए रेडी हो चुके हैं उमेड करती हूं कि आपको आज ही पसंद आई होगी इसे घर पर ट्राय करें और मुझे कमेंट्स में जरूर बताएं कि आपको हमारे यह डिश कैसी लगी हमशाल एक बार फिर नए रेसिपी इस के साथ आपकी खित्मत में हा नेरी वीडियो को लाइक करने, फ्रेंड और फैमली के साथ शेयर करने, और जिन्होंने मेरे चानल सब्सक्राब नहीं किया, प्लीज मेरे चानल सब्सक्राब करें, ताकि आप मेरी वीडियो को सबसे पहले देख सकें, थैंक यू